आज मैं आप लोगों को उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित होने वाली परीक्षा आरओ और एआरओ समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी से संबंधित पेपर में जीएस पेपर का सेलेक्टेड क्वेश्चन को कुछ सॉल्व करा रहे हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन दिया है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी में बहती है? ये विकल्प दिया गया है और आप लोग को इस प्रश्न का आंसर भी पता होगा और इस प्रश्न से संबंधित भी कुछ पॉइंट भी आप लोग को मिलेगा। तो आइए देखिए कौन सा क्वेश्चन सही है। विकल्प दिया A Godavari, B Sutlej, C Narmada, D Ganga. तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प सी नर्मदा। और नर्मदा नदी के बारे में थोड़ा सा और जान लीजिए। नर्मदा प्रायद्वीपीय भारत में पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे बड़ी नदी है। पश्चिम की ओर यानी ये अरब सागर में जाकर के गिरती है ये पश्चिम में। बाकी अधिकांश नदियाँ जो है कि कहाँ पर गिरती है? बंगाल की खाड़ी में गिरती है। नर्मदा और ताप्ती अरब सागर में गिरती है मुख्य रूप से। नर्मदा उत्तर में विंध्य श्रेणी और दक्षिण में सतपु सतपुड़ा श्रेणी के बीच एक भ्रंश घाटी के माध्यम से पश्चिम की ओर बहती है। कहाँ से बहती है? विंध्य श्रेणी और सतपुड़ा श्रेणी के बीच। यह मध्य प्रदेश में अमरकंटक के निकट मैकाल श्रेणी से निकलती है। कहाँ से निकलती है? मैकाल श्रेणी से निकलती है। तो इसको भी जो है कि आप लोग तैयार कीजिए और इसके भी पढ़िए। अगला प्रश्न है, येलो पीपल के रूप में कौन जाना जाता है? येलो पीपल के रूप में कौन जाना जाता है? इस प्रश्न का सही उत्तर है मोंगोलाइट्स। मोंगोलाइट्स विकल्प ए मोंगोलाइट्स को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है माउंट न्यूमैन। माउंट न्यूमैन निम्नलिखित में से किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? माउंट न्यूमैन किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? आप लोग आइडिया लगाइए कौन सा क्वेश्चन का विकल्प सही हो सकता है। तो इस प्रश्न का सही विकल्प है लौह अयस्क, विकल्प सी लौह अयस्क। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वन कह रहा है वन राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग बारह दशमलव आठ प्रतिशत है। जौनपुर, गाजीपुर और बलिया जिलों में कोई वन भूमि नहीं है। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी एक और दो दोनों सही है, क्योंकि यहाँ पर वन भूमि नहीं है। एक और दो सही है, विकल्प बी सही है।
अगला प्रश्न, ये पाँच नंबर होना चाहिए लेकिन चार ही फिर हो गया प्रिंट। कह रहा है विश्व सामाजिक संरक्षण रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? विश्व सामाजिक संरक्षण रिपोर्ट किसके द्वारा क्या किया जाता है, प्रकाशित की जाती है? इस प्रश्न का सही उत्तर है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन द्वारा, विकल्प ए अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के द्वारा। अगला प्रश्न है, ये पांचवा था और ये छठा है, नंबरिंग मिस्टेक है। पौधों में जाइलम परिवहन के लिए जिम्मेदार होता है। पौधों में जाइलम परिवहन के लिए जिम्मेदार होता है कौन होता है? विकल्प ए जल होता है, विकल्प ए जल होता है। अगला प्रश्न, संघीय प्रणाली का निम्नलिखित में से कौन सा लवण लक्षण भारतीय राजनीतिक प्रणाली में नहीं पाया जाता है? संघीय प्रणाली का निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण भारतीय राजनीतिक प्रणाली में नहीं पाया जाता है? इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, संसद की सर्वोच्चता नहीं पाई जाती है। कहाँ पर? संघीय प्रणाली में। बाकी सब पाई जाती है, संसद की सर्वोच्चता नहीं पाई जाती है। भारत में सबसे प्राचीन अभिलेख किस शासक के प्राप्त हुए हैं? तो भारत में सबसे प्राचीन अभिलेख अशोक, मौर्य शासक अशोक के प्राप्त हुए हैं। अगला प्रश्न है, प्राचीन कालीन प्राचीन कालीन किन ग्रंथों में सोलह महाजनपदों का उल्लेख है? सोलह महाजनपदों का उल्लेख किसमें है? अंगुत्तर निकाय में है, भगवती सूत्र में है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, ए और बी दोनों में इनका उल्लेख मिलता है। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में अशोक के अभिलेखों को किसके द्वारा पढ़ा गया? इस प्रश्न का सही उत्तर है जेम्स प्रिंसेप, विकल्प सी जेम्स प्रिंसेप। अगला प्रश्न है, प्राचीनतम व्याकरण अष्टाध्यायी के रचनाकार हैं। ये प्रश्न कई बार आए होंगे आप लोग के सामने, आप लोग इसका आंसर बता सकते हैं और आप लोग इस प्रश्न का आंसर भी लगा लिए होंगे। तो आइए आप लोग का कंफर्म कर दें कौन सा आंसर सही है। इस प्रश्न का उत्तर विकल्प डी पाणिनि, पाणिनि के अष्टाध्यायी ग्रंथ है। अगला प्रश्न है, सप्तसहस्री संहिता उपनाम ने निम्नलिखित में से किस ग्रंथ का है? यानी सप्तसहस्री संहिता उपनाम ने निम्नलिखित में से किस ग्रंथ का इस ग्रंथ का है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए महाभारत, विकल्प ए महाभारत। अगला प्रश्न है, अधोलिखित अभिलेखों को उनके शासकों द्वारा सुमेलित कीजिए। अभिलेख दिया है और दूसरे में शासक दिया है। हाथी गुफा, हाथी गुफा अभिलेख ये तो खारवेल का है, यानी ए का टू हो जाएगा। बी जूनागढ़ अभिलेख रुद्रदामन का होगा, बी का वन होगा, तो बी का वन में वन मिल जा रहा है। और नीचे से भी अगर देखते हैं तो ऐहोल अभिलेख पुलकेशिन द्वितीय का है, यानी डी का तीसरा अगर आपको कन्फर्म मालूम है तो इससे भी आपको एक ही विकल्प से आपका क्वेश्चन सही हो जाएगा। यानी ऐहोल अभिलेख पुलकेशिन द्वितीय का है, प्रयाग स्तंभ लेख जो है कि समुद्रगुप्त का है। तो इस तरह से विकल्प ए सही है। कौन सा विकल्प सही है? ए सही है। अगला प्रश्न है, शुल्ब सूत्र किस विषय से संबंधित है? शुल्ब सूत्र ज्यामिति से संबंधित है। विकल्प ए ज्यामिति से संबंधित है। भारतीय नदियों को मुख्यतः कितने वर्गों में विभाजित किया गया है? भारतीय नदियों को मुख्य रूप से दो वर्गों में विभाजित किया गया है। विकल्प ए सही है और इससे संबंधित जो है कि जानकारी दिया गया है नीचे। भारत के अपवाह तंत्र का नियंत्रण मुख्यतः भौगोलिक आकृतियों के द्वारा होता है। इस आधार पर भारतीय नदियों को मुख्यतः दो वर्गों में विभाजित किया गया है, हिमालय की नदियाँ और प्रायद्वीपीय नदियाँ। हिमालय की नदियाँ में वर्ष भर पानी रहता है, जो कि प्रायद्वीपीय नदियों में पानी मौसमी होता है, मानसून के समय होता है, बाकी समय में जो है कि कुछ नदियाँ सूख जाती हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय संगीत का जनक कौन है? भारतीय संगीत का जनक है सामवेद। विकल्प बी सही है, विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, महावीर के जीवन कृत्यों तथा अन्य समकालिकों के साथ उनके संबंधों का विवरण कहाँ मिलता है? इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए भगवती सूत्र में मिलता है। किसमें मिलता है? भगवती सूत्र में मिलता है। अगला प्रश्न है, काकोरी कांड, काकोरी ट्रेन एक्शन, अब इसका नाम बदल करके काकोरी ट्रेन एक्शन हो गया है। मुकदमे में किस क्रांतिकारी को फांसी पर लटका दिया गया था? इस प्रश्न का सही उत्तर है अशफाकुल्ला खां। विकल्प ए अशफाकुल्ला खां। अब इससे संबंधित कुछ जानकारी दिया गया है नीचे, आप लोग इसे भी जो है कि तैयार कीजिए और पढ़ लीजिए। काकोरी कांड की घटना को भारतीय क्रांतिकारियों द्वारा 9 अगस्त 1925 ईस्वी को अंजाम दिया गया था। इसमें सहारनपुर से लखनऊ आ रही ट्रेन को काकोरी में सरकारी खजाना को लूट लिया गया। ये ट्रेन लखनऊ से सहारनपुर जा रही थी। क्रांतिकारियों के विरुद्ध मुकदमा चलाकर अशफाकुल्ला खां, राजेंद्र लाहिड़ी, राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी की सजा दी गई थी। चंद्रशेखर आज़ाद पुलिस की गिरफ्त से बच निकले थे। काकोरी कांड का नाम बदलकर, नाम परिवर्तित कर काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया गया है। क्या कर दिया है? काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा गवर्नर जनरल अंग्रेजों के अतिरिक्त, अंग्रेजों नहीं होगा, अंग्रेजी के अतिरिक्त होगा। अंग्रेजी के अतिरिक्त बंगाली, अरबी और फारसी भाषाओं का जानकार था। अंग्रेजी के अतिरिक्त होगा, अंग्रेजों के अतिरिक्त नहीं होगा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी वारेन हेस्टिंग्स। विकल्प बी वारेन हेस्टिंग्स को जो है कि अंग्रेजी, बंगाली, अरबी और फारसी भाषाओं का ज्ञान था और इसको जो है कि वो अच्छी तरह से जानता था। इसके वारेन हेस्टिंग्स के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। वारेन हेस्टिंग्स बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल था। कहाँ का गवर्नर जनरल था? बंगाल का था। यह सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में बंगाल का गवर्नर बनकर भारत आया था, लेकिन रेगुलेटिंग एक्ट कब आया? सत्रह सौ तिहत्तर के तहत इसे बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया गया था। प्रथम गवर्नर जनरल था, अब जो है कि बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल था, अब इसे क्या कर दिया गया? बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया गया था। यह विभिन्न भाषाओं का जानकार था। यह अंग्रेजी के अलावा अरबी, फारसी और बंगाली आदि भाषा को जानता था। इसने सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में कलकत्ता मदरसा की स्थापना की थी। किसकी स्थापना किया था? कलकत्ता मदरसा की स्थापना किया था। कब? सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में। तो इस तरह से इनके बारे में, यानी वारेन हेस्टिंग्स के बारे में अन्य जानकारी आप लोग नीचे दिए गए किसी किसी प्रश्न में दिए गए टॉपिक को भी आप लोग पढ़ लीजिए और इससे क्वेश्चन बनेगा तो आप लोगों को जो है कि सॉल्व करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अगला प्रश्न देखते हैं। ताम्रपाषाण काल में महाराष्ट्र के लोग मृतकों को घर के घर में फर्श के नीचे रखकर किस प्रकार दफनाते थे? इस प्रश्न का सही उत्तर है उत्तर से दक्षिण की ओर। इधर उत्तर से दक्षिण की ओर, विकल्प ए सही है। किसे चारकोलिक युग भी कहा जाता है? किसे चारकोलिक युग कहा जाता है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ताम्रपाषाण युग को, विकल्प सी सही है, ताम्रपाषाण युग। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम साम्यवादी सरकार बनी थी? सर्वप्रथम साम्यवादी सरकार कहाँ बनी थी? इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, केरल। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में पहली साम्यवादी सरकार केरल राज्य में बनी थी। ई एम एस नंबूदरीपाद इसके मुख्यमंत्री बने। मुख्यमंत्री कौन बने थे? ई एम एस नंबूदरीपाद। और कब? उन्नीस सौ सत्तावन में, यानी पहली सरकार साम्यवादी सरकार केरल में बनी थी उन्नीस सौ सत्तावन में।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ हैं? कृष्णा नदी की कौन कौन सी सहायक नदी है? एक दिया है एक घाट प्रभा, बी तुंगभद्रा और तीन नंबर दिया है भीमा और चार नंबर दिया है लक्ष्मण तीर्थ। यानी इसमें से कौन कौन नदियाँ जो है कि कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ हैं? तो कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ एक, दो, तीन यानी घाट प्रभा, तुंगभद्रा और भीमा विकल्प सी सही है। घाट प्रभा, तुंगभद्रा, भीमा, लक्ष्मण तीर्थ जो है कि किसकी सहायक नदी है? कावेरी नदी की सहायक नदी है। तो इसके बारे में अन्य जानकारी देख लीजिए। कृष्णा नदी की मुख्य सहायक नदियाँ कौन कौन है? यहाँ दिया है तुंगभद्रा है, कोयना है, मालप्रभा है, घाट प्रभा है, भीमा है, मूसी है आदि जो है कि कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ है। और लक्ष्मण तीर्थ कावेरी की सहायक नदी है। कृष्णा नदी द्रोणी का विस्तार महाराष्ट्र, यानी द्रोण विस्तार मतलब कहाँ किन किन राज्यों में बहती है, तो ये महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में बहती है। अगला प्रश्न है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया विभाग की स्थापना किसके कार्यकाल में हुई थी? भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की विभाग की स्थापना किसके कार्यकाल में हुई थी? इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, लॉर्ड कर्जन। और लॉर्ड कर्जन के समय में बहुत सारी घटनाएँ हुई थी, बंगाल का विभाजन भी हुआ था इस लॉर्ड कर्जन के समय में ही 1905 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, एशिया महाद्वीप में मानसूनी जलवायु मुख्यतः पाई जाती है। एशिया महाद्वीप में मानसूनी जलवायु मुख्यतः पाई जाती है। ये एक दिया है दक्षिणी एशिया में, बी पश्चिमी एशिया में और तीसरा दिया दक्षिण पूर्व एशिया में। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और तीन, यानी दक्षिण एशिया में, पश्चिम दक्षिण एशिया में और दक्षिण पूर्व एशिया में। इस प्रश्न का विकल्प सी सही है, एक और तीन सही है। इससे संबंधित और भी टॉपिक देखिए। एशिया महाद्वीप में मानसूनी जलवायु मुख्यतः दक्षिण तथा दक्षिण पूर्व एशिया में पाई जाती है। भारत की जलवायु को मानसूनी जलवायु कहा जाता है। भारत की जलवायु को कौन सी जलवायु कहा जाता है? मानसूनी जलवायु कहा जाता है। अगला प्रश्न है, लगभग 27 डिग्री से 30 डिग्री उत्तर अक्षांशों के मध्य सक्रिय जेट धाराओं को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? इस प्रश्न का सही उत्तर है उपोष्णकटिबंधीय पश्चिमी जेट स्ट्रीम, विकल्प सी, उपोष्णकटिबंधीय पश्चिमी जेट स्ट्रीम। इनके बारे में भी जो है कि इस प्रश्न के बारे में थोड़ा डिटेल जान लीजिए। जेट धाराएँ लगभग 27 डिग्री से 30 डिग्री उत्तरी उत्तर अक्षांशों के बीच स्थित होती है, इसलिए इन्हें उपोष्णकटिबंधीय पश्चिमी जेट धाराएँ कहा जाता है। भारत में ये जेट धाराएँ ग्रीष्म ऋतु को छोड़कर पूरे वर्ष हिमालय के दक्षिण में प्रवाहित होती है। इस पश्चिमी प्रवाह के द्वारा देश के उत्तर एवं उत्तर पश्चिम भाग में चक्रवाती विक्षोभ आते हैं। क्या आते हैं? चक्रवाती विक्षोभ आते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? कौन सा सुमेलित नहीं है? डेनिश, डच, मंदारिन, बहासा। अब इधर देश दिया है, एक साइड में भाषा दिया है, और ये किस देश के साथ सुमेलित नहीं है इसको ज्ञात करना है। तो डेनिश डेनमार्क का है, डच नीदरलैंड का है, मंदारिन चीन का है, बहासा थाईलैंड का नहीं है। बहासा कहाँ की भाषा है? इंडोनेशिया की आधिकारिक भाषा है। थाईलैंड की थाई आधिकारिक भाषा है। तो इस प्रश्न का विकल्प डी जो है कि सुमेलित नहीं है। और इसके संबंधित टॉपिक जो है कि नीचे दिया गया है। भाषा कहाँ की आधिकारिक भाषा है? इंडोनेशिया की। और थाईलैंड की क्या होगी तब? थाई होगा। तो इस प्रश्न का उत्तर के साथ साथ आप लोग इसके बारे में भी जान लिए, जो परीक्षा की दृष्टि से उपयोगी है। अगला प्रश्न है, उस स्थल का नाम बताइए जहां अस्थायी जीवन के प्रमाण मिले हैं। अस्थायी जीवन के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, मेहरगढ़। मेहरगढ़ से सबसे पहले कृषि के साक्ष्य मिले हैं, तो उसी से पता चलता है कि वहाँ पर अस्थायी जीवन मेहरगढ़ में सबसे पहले था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी विषुवत रेखा को दो बार पार करती है? दो बार पार करने वाली नदी कौन सी है? कांगो और जायरे है। तो कांगो नहीं दिया है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए, जायरे। ये विषुवत रेखा को दो बार काटती है। कौन सी नदी? जायरे। अगला प्रश्न, भारत में हरित राजमार्ग नीति शुरू की गई थी। हरित राजमार्ग नीति कब शुरू की गई थी? इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, 2015 में शुरू किया गया था। अगला प्रश्न है, भारत में काली कपास मृदा की रचना निम्नलिखित में से किसके अपक्षय से होती है? किसके अपक्षय से होती है? इस प्रश्न का सही उत्तर है बिदरी फिशर ज्वालामुखी चट्टान। विकल्प बी, बिदरी फिशर ज्वालामुखी चट्टान से होता है। और इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट देखिए क्या दिया है कि भारत में काली मिट्टी को रेगुर, यहाँ रंगुर टाइप हो गया है, रेगुर मिट्टी या काली कपास मिट्टी या लावा मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है, जो कपास की फसल के उत्पादन हेतु सर्वाधिक उपयुक्त होती है। काली मिट्टी किसके लिए? कपास के उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है।
इस मिट्टी को मृदा कम सिंचाई की आवश्यकता होती है, क्योंकि यह मृदा यह मृदा नमी को रोक कर रखती है। काली मिट्टी परिपक्व मिट्टी है जो मुख्यतः दक्कन के पठारी क्षेत्रों में पाई जाती है। भारत में इस मृदा का विकास बिदरी ज्वालामुखीय प्रक्रिया द्वारा बेसाल्ट चट्टान से निर्मित संरचना से हुई है। इस मृदा में चूने, लौह, मैग्नीशियम तथा एल्यूमिना के तत्व काफ़ी मात्रा में पाए जाते हैं, लेकिन इसमें फास्फोरस, नाइट्रोजन तथा जैव पदार्थों की कमी रहती है। इसमें नमी की मात्रा अधिक पाई जाती है। भारत में काली मिट्टी सर्वाधिक महाराष्ट्र राज्य में पाई जाती है। इसके अलावा गुजरात, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश व तमिलनाडु का पठारी क्षेत्र, मालवा का पठार तथा कर्नाटक जैसे राज्यों में भी पाई जाती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित दर्रों को पश्चिम से पूर्व दिशा के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। किस दिशा से? पश्चिम से पूर्व दिशा में। अब इस प्रश्न का सही उत्तर का जो है कि क्या करना है, क्रम लगाना है। पहला दिया है बारालाचा दर्रा, दूसरा शिपकिला, तीसरा जेलेपला और चौथा बोमाडीला। तो बारालाचा और शिपकिला, जेलेपला तथा बोमाडीला दर्रों को पश्चिम स्थित से पूर्व दिशा में क्रम में व्यवस्थित किया गया है। तो बारालाचा और शिपकिला किस राज्य में है? तो ये हिमाचल प्रदेश में है। तो सबसे पहले क्या आ जाएगा? बारालाचा हो जाएगा, उसके बाद शिपकिला होगा, शिपकिला के बाद से जो है कि जेलेपला जो सिक्किम में है, और सिक्किम से आगे अरुणाचल प्रदेश है, वहाँ पर बोमाडीला दर्रा है। तो बारालाचा सबसे पश्चिम में, शिपकिला उससे जो है कि पश्चिम से थोड़ा सा और पूरब की तरफ चला जाएगा, और शिपकिला से पूरब जेलेपला है, और जेलेपला जो है कि कहाँ पर है? सिक्किम में है, और बोमाडीला अरुणाचल प्रदेश में है। तो इस तरह से विकल्प एक सही हो रहा है, एक सही हो रहा है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। तो इस प्रश्न को जो है कि आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। और दर्रे वाले मेरे वीडियो में देखेंगे हर राज्य में कौन से दर्रे हैं, उसको मानचित्र के द्वारा दर्शाया भी गया है, और उसे आप लोग जो है कि देखिए कि क्या हुआ है उस प्रश्न में। तो इस प्रश्न को जो है कि आप सॉल्व कर सकते हैं। तो।
इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, एक, दो, तीन, चार। तो इस तरह से आप लोगों के लिए ये तीस प्लस महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोगों को दिया गया है। इसी क्रम में इसके आगे के प्रश्नों को आप लोग को दिया जाएगा। आप लोग जो है कि परीक्षा की तैयारी से संबंधित इन प्रश्नों को सॉल्व कीजिए और जो है कि प्रैक्टिस कीजिए और शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। धन्यवाद। आने वाले समय में आप लोग को इससे संबंधित वीडियो मिलते रहेंगे। धन्यवाद।